नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand के हर परिवार को सालाना साठ हजार देगी Jharkhand सरकार। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने कहा है कि मैया सम्मान योजना के तहत अगर घर में तीन महिलाएं और बुजुर्ग हैं तो पेंशन स्कीम से जुड़े एक परिवार को सरकार के माध्यम से सालाना साठ हजार रुपये मिलेंगे। इतना ही अगर अगली बार भी मेरी सरकार आई तो एक एक परिवार को एक एक लाख रुपए दिए जाएंगे। अब Jharkhand का कोई घर ऐसा नहीं होगा जहां सरकार की कोई योजना नहीं होगी। मुख्यमंत्री ने कहा है कि इक्कीस से उनचास वर्ष तक की मां, बहन और बेटियों को मैया सम्मान योजना से जोड़ा गया तो 50 वर्ष से अधिक उम्र के बुजुर्गों को पेंशन योजना से सरकार जन्म से जीवन के अंतिम पड़ाव तक सबका ख्याल रख रही है। उन्होंने लोगों से अपील की है कि आप बेटे बेटियों को पढ़ाएं, उनका खर्च सरकार उठाएगी। स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड से बिना किसी गारंटी के 15 लाख रुपए तक देगी। मुख्यमंत्री हजारीबाग के नगवा सिंदूर मैदान में Jharkhand मुख्यमंत्री मैया सम्मान प्रमंडलीय समारोह को संबोधित कर रहे थे। मुख्यमंत्री से Jharkhand कांग्रेस नेतृत्व ने की मुलाकात। Jharkhand प्रदेश कांग्रेस नेतृत्व ने रविवार को मुख्यमंत्री Hemant Soren से उनके कांके स्थित आवासीय कार्यालय में मुलाकात की है, जहां पार्टी अध्यक्ष केशव महतो कमलेश ने फूलों का गुलदस्ता देकर उनका स्वागत किया। उनके साथ उनकी पत्नी सह गांडे से विधायक कल्पना सोरेन भी मौजूद थी। इस दौरान सीएम हेमंत से कई मुद्दों पर बातचीत हुई है। Jharkhand कांग्रेस के नेताओं ने मुख्यमंत्री Hemant Soren से मुलाकात कर जनहित के कई मुद्दों पर बातचीत की। इसके अलावा राज्य में वर्तमान राजनीतिक परिस्थितियों पर भी गहन चर्चा के साथ साथ विकास कार्यों के क्रियान्वयन पर भी विस्तृत विचार विमर्श किया गया। बता दें कि कांग्रेस के नए प्रदेश अध्यक्ष बनने के बाद केशव महतो कमलेश की सीएम Hemant Soren के साथ पहली मुलाकात थी। वहीं वह रांची से दिल्ली पहुंचे और मुख्यमंत्री Hemant Soren ने भी ट्वीट कर इसकी जानकारी दे दी है। राष्ट्रीय पल्स पोलियो अभियान की शुरुआत, मंत्री दीपक बिरुआ ने बच्चों को पिलाया ड्रॉप। चाईबासा सदर अस्पताल में रविवार को राष्ट्रीय पल्स पोलियो अभियान के तहत कार्यक्रम का आयोजन किया गया। कार्यक्रम में मंत्री दीपक बिरुआ शामिल हुए। मंत्री ने बच्चों को पोलियो की दवा पिलाकर अभियान की शुरुआत की है। उन्होंने कहा है कि पल्स पोलियो अभियान में जिले में जीरो से पाँच वर्ष आयु के बच्चों को पोलियो खुराक पिलाई जाने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। उन्होंने सभी अभिभावक व लोगों से अपील की है कि वह अपने बच्चों को पोलियो की दवा पिलाएं। साथ ही अस्पताल और आसपास रहने वाले लोगों को बच्चों को पोलियो की दवा पिलाने के लिए प्रेरित करें। वहीं civil surgeon doctor Sushanto Manjhi ने राष्ट्रीय पल्स पोलियो अभियान से संबंधित विस्तृत जानकारी दी। उन्होंने कहा है कि राष्ट्रीय पल्स पोलियो अभियान तीन दिन तक चलेगा।
श्री कृष्ण जन्माष्टमी 26 को। श्री कृष्ण जन्माष्टमी को लेकर शहर में तैयारियां तेज हो गई है। मंदिरों की साफ सफाई के साथ ही सजावट शुरू कर दी गई है। वहीं कहीं कहीं पंडाल स्थापित कर भगवान श्री कृष्ण को विराजमान भी किया गया। गोविंदपुर में कृष्ण क्लब की ओर से सत्रहवां जन्माष्टमी महोत्सव को भव्य मनाने की तैयारी की गई है। इसके लिए छह दिन तक मेला एवं प्रत्येक दिन कार्यक्रम आयोजित करने का निर्णय लिया गया। प्रेस प्रभारी विजय कुमार ने बताया है कि श्री कृष्ण जन्माष्टमी को लेकर वीर कुंवर स्टेडियम में छह दिन तक मेला का आयोजन किया गया है। 26 अगस्त की रात में पूजा होगी। इसके लिए भव्य पंडाल का भी निर्माण कराया गया। वहीं 27 अगस्त को पंडाल उद्घाटन के साथ ही राधा कृष्ण बनो प्रतियोगिता आयोजित की गई है। 28 अगस्त को पूजा पाठ के अलावे भोग वितरण होगा। वहीं 29 को शिव चर्चा होगी और 30 को भजन संध्या का आयोजन किया जाएगा। आदिवासी संगठनों का विरोध प्रदर्शन। जगन्नाथपुर थाना क्षेत्र स्थित गोलचक्कर के पास कैलाशपति नाथ मिश्रा की मूर्ति स्थापित की गई है। इसको लेकर रविवार को केंद्रीय सरना समिति के अध्यक्ष अजय तिर्की की अगुवाई में विभिन्न आदिवासी संगठन विरोध प्रदर्शन कर प्रतिमा हटाने की मांग कर रहे हैं। आदिवासी संगठनों के विरोध प्रदर्शन को देखते हुए प्रशासन ने भारी संख्या में पुलिस बलों की तैनाती की गई है। मौके पर सिटी एसपी राजकुमार मेहता और हटिया डीएसपी, कोतवाली डीएसपी सहित कई पुलिस और प्रशासनिक अधिकारी के साथ भारी संख्या में पुलिस बल तैनात हैं। इससे पहले हजारों की संख्या में आदिवासी समाज के लोग पहाड़ी मंदिर के सामने जुटे, फिर वहां से बाइक से जुलूस के शक्ल में पुरानी विधानसभा मैदान के लिए निकले, लेकिन उनको बिरसा चौक पे के पास ही पेट्रोल पंप के पास बैरिकेडिंग लगाकर रोक दिया गया। रांची चौकीदार भर्ती के लिए पीजी अभ्यर्थियों ने किया आवेदन। Jharkhand के कई जिलों में चौकीदार की सीधी भर्ती चल रही है। वहीं रांची जिले में भी 311 पदों पर नियुक्ति के लिए आवेदन लिए जा रहे हैं। रविवार 25 अगस्त आवेदन की अंतिम तिथि है। ऐसे में रांची समाहरणालय में आवेदन भरने के लिए अभ्यर्थियों की भीड़ लगी। इस भर्ती के लिए 18 से 35 वर्ष के ग्रेजुएट से लेकर पीजी तक के अभ्यर्थी आवेदन कर रहे हैं। बता दें, हजारों की संख्या में आवेदन जमा हो चुके हैं। फॉर्म ऑफलाइन माध्यम से जमा किए गए हैं। अभ्यर्थियों का चयन शारीरिक और लिखित परीक्षा के अनुसार किया जाएगा। बाबूलाल ने कहा, एफआईआर करने के लिए हेमंत जी को आभार। रांची के मोराबादी मैदान में 23 अगस्त को आयोजित युवा आक्रोश रैली के बाद भाजपा नेताओं पर हुए एफआईआर पर बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने सीएम हेमंत सोरेन पर निशाना साधा। बाबूलाल ने एक्स पर एक पोस्ट कर कहा है कि सूचना मिली है कि मोराबादी मैदान में आयोजित युवा आक्रोश रैली की सफलता से तिलमिलाकर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने मुझ पर और बीजेपी के नेताओं और कार्यकर्ताओं सहित हजारों युवा साथियों पर मुकदमा दर्ज कराया है। इस एफआईआर के लिए सोरेन राज घराने के एक्सीडेंटल राजकुमार हेमंत सोरेन जी और उनकी 2020 खतियानधारी दलाल बिचौलिया मित्र मंडली का आभार। बाबूलाल ने कहा है कि हेमंत सोरेन जी ये केस मुकदमे हमारे लिए पारितोषिक के समान हैं। जितना जोर लगाना है लगा लीजिए, जितने केस मुकदमे दर्ज करने हैं कर दीजिए। भारतीय जनता पार्टी युवाओं की लड़ाई सड़क से लेकर सदन तक और आंदोलन की रणभूमि से लेकर कोर्ट कचहरी तक पूरी मजबूती के साथ लड़ेगी।
वैसे राजनीतिक विरोधियों पर मुकदमा दर्ज करने का दुरुपयोग करने में आप तो विश्व रिकॉर्ड कायम कर चुके हैं, काहे नहीं Jharkhand के साढ़े तीन करोड़ लोगों पर एक के साथ मुकदमा दर्ज करवा देते हैं। नौकरियाँ खत्म कर राज्यों पर दोष मढ़ रहा केंद्र, Hemant Soren. मुख्यमंत्री Hemant Soren ने केंद्र पर फिर जमकर हमला बोला है। उन्होंने कहा है कि नौकरियाँ खत्म कर केंद्र राज्यों पर दोष मढ़ रहा है। उन्होंने कहा है कि केंद्र सरकार ने फौज में नियुक्तियाँ बंद कर दी, कोल इंडिया में सर्वाधिक बहाली होती थी उसे भी बंद कर दिया गया, बैंकों में नौकरी घटा दी, रेलवे में नौकरी कम हो गई, लेकिन सारा दोष राज्य सरकार पर मढ़ दिया। वे हजारीबाग में उत्तरी छोटा नागपुर प्रमंडल के लिए मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना के लाभुकों को राशि हस्तांतरण के मौके पर सभा को संबोधित कर रहे थे। मुख्यमंत्री ने कहा है कि केंद्र सरकार आदिवासी, दलित और अल्पसंख्यकों का आरक्षण खत्म करने की साजिश रच रही है। उन्होंने कहा है कि Jharkhand देश में सर्वाधिक पिछड़ा राज्य है, यहाँ के लोगों को सामाजिक सुरक्षा की सबसे अधिक जरूरत है, लेकिन पूर्व की भाजपा सरकार ने आम लोगों को छोड़कर बड़े-बड़े व्यापारियों और उद्योगपतियों को संरक्षण दिया, उनके करोड़ों के ऋण माफ कर दिए। केंद्रीय कर्मचारियों को नई पेंशन की गारंटी। केंद्र सरकार ने शनिवार को सेवानिवृत्त केंद्रीय कर्मचारियों के लिए एकीकृत पेंशन योजना लागू करने की घोषणा कर दी है। सरकार 1 अप्रैल 2025 से यूपीएस लागू कर देगी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में हुई कैबिनेट बैठक में केंद्रीय कर्मचारियों को पेंशन की गारंटी देने वाली नई योजना का निर्णय लिया गया है। केंद्रीय सूचना प्रसारण मंत्री अश्विनी वैष्णव ने बताया है कि यूपीएस से तेईस लाख केंद्रीय कर्मचारियों को लाभ मिलेगा। यदि राज्य सरकारें इस पर अमल करती है तो लाभार्थियों की संख्या नब्बे लाख हो जाएगी। यूपीएस में खास बात यह है कि वर्ष 2004 से सेवानिवृत्त हुए कर्मियों को एरियर दिया जाएगा। विदित हो कि वर्ष 2004 में पुरानी पेंशन योजना के स्थान पर नई पेंशन योजना लागू कर दी गई थी। मंकी पॉक्स को लेकर अस्पतालों में पाँच बेड आरक्षित करने का निर्देश। राज्य में मंकी पॉक्स की रोकथाम, बचाव, नियंत्रण, जांच तथा इलाज सुनिश्चित कराने को लेकर राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के अभियान निदेशक अबू इमरान ने एम्स समेत राज्य के सभी मेडिकल कॉलेज एवं सभी सिविल सर्जनों को विस्तृत दिशा निर्देश दिया है। इसके लिए उन्होंने मंकी पॉक्स से बचाव तथा प्रबंधन के लिए एहतियातन तौर पर सभी मेडिकल कॉलेजों तथा जिला अस्पतालों में कम से कम पाँच आइसोलेटेड बेड को पृथक रूप से चिन्हित करने का निर्देश दिया ताकि संदिग्ध मरीजों का इलाज किया जा सके। साथ ही उन्होंने सभी जिलों के अस्पताल व स्वास्थ्य केंद्र में संदिग्धों की गहन निगरानी व परीक्षण सुनिश्चित कराने की हिदायत दी है। रांची से रायपुर, जयपुर और गुवाहाटी के लिए जल्द शुरू होगी फ्लाइट। रांची से जयपुर, रायपुर और गुवाहाटी के विमान सेवा जल्द शुरू होगी। इसके लिए भगवान बिरसा मुंडा एयरपोर्ट प्रबंधन एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया को प्रस्ताव भेजेगा। रक्षा राज्य मंत्री संजय सेठ ने इस मामले में प्रस्ताव भेजने का निर्देश एयरपोर्ट प्रबंधन को दिया है। इसके साथ ही दिल्ली, पुणे, चेन्नई, बेंगलुरु के लिए सेवा में विस्तार की जाएगी। यहाँ के लिए हवाई जहाज़ों की संख्या बढ़ाने पर सकारात्मक पहल हो चुकी है। इससे एयरपोर्ट पर विमानों की संख्या में बढ़ोतरी होगी और यात्रियों को सहूलियत मिलेगी।
इसे लेकर भगवान बिरसा मुंडा एयरपोर्ट रांची की सलाहकार समिति की बैठक शनिवार को केंद्रीय रक्षा राज्य मंत्री सह स्थानीय सांसद संजय सेठ की अध्यक्षता में हुई। एयरपोर्ट निदेशक आर आर मौर्य ने सभी नौ मनोनीत सदस्यों का अभिनंदन किया। बैठक में रक्षा राज्य मंत्री ने एयरपोर्ट प्रबंधन को स्पष्ट रूप से निर्देशित किया है कि यहां से आवागमन करने वाले यात्रियों को किसी भी तरह की कोई समस्या नहीं हो। डॉक्टर के फोन से मिली पाकिस्तान से जुड़े तार। Jharkhand से गिरफ्तार अलकायदा इंडिया सब कॉन्टिनेंट के पांच संदिग्ध आतंकियों के बारे में लगातार नई जानकारियां सामने आ रही है। बरियातू के गिरफ्तार डॉक्टर इश्तियाक के मोबाइल से कई चौंकाने वाली जानकारियां सामने आई है। यह भी खुलासा हुआ है कि सभी आतंकी टेलीग्राम ऐप पर एक दूसरे से जुड़े हुए थे। इसी ऐप के जरिए आतंकियों का पूरा नेटवर्क चल रहा था। इस पर कई ग्रुप बने थे जिसमें पाकिस्तान, अफगानिस्तान व अन्य देशों के आतंकी भी जुड़े थे। डॉक्टर इश्तियाक ने हजारीबाग के फैजान को इस मॉड्यूल से जुड़े युवाओं को हथियार की ट्रेनिंग दिलाने की जिम्मेदारी सौंपी थी। उसने कई युवाओं को राजस्थान से लाकर हथियार चलाना, बम बनाने आदि का प्रशिक्षण दिलाया था। धनबाद को सीएम गंभीर बीमारी उपचार योजना के तहत मिले चार करोड़। मुख्यमंत्री गंभीर बीमारी उपचार योजना के तहत पिछले तीन महीने से इंतजार कर रहे बानवे रोगियों को राशि का भुगतान किया गया है। दस दिनों के अंदर रोगियों पर तीन करोड़ रुपए की राशि खर्च की गई। इससे मरीज और उनके स्वजनों ने राहत भरी सांस ली है। योजना के तहत धनबाद को चार करोड़ रुपए की राशि आवंटित की गई। अब बचे हुए मरीजों को एक करोड़ रुपए का भुगतान करने का निर्देश सिविल सर्जन ने संबंधित पदाधिकारी को दिया है। योजना के तहत असाध्य रोगियों को पाँच लाख रुपए तक का इलाज का खर्च सरकार की ओर से दे दी जा रही है। यह राशि इलाज कराने वाले अस्पताल को दी जाती है। विभाग की माने तो असाध्य रोगियों पर इस योजना के तहत धनबाद को सात से आठ करोड़ रुपए आवंटित होते हैं। Hemant Soren ने जो वादा किया था उसे निभाया नहीं बाबूलाल मरांडी। Jharkhand प्रदेश भाजपा के अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने राज्य की Hemant Soren सरकार पर जनता को ठगने का आरोप लगाया है। उन्होंने कहा है कि पाँच वर्ष पूर्व चुनाव के समय झामुमो गठबंधन और उसके नेता Hemant Soren ने जो वादा किया था उसे निभाया नहीं। अब जब चुनाव का समय आया है तो मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना से महिलाओं को ठगने का काम कर रहे हैं। मरांडी ने शनिवार को हजारीबाग में मीडिया से बातचीत करते हुए कहा है कि पिछले विधानसभा चुनाव में Hemant Soren ने कई घोषणाएं की थी जो अब तक पूरी नहीं हुई। Jharkhand की माता बहनों को सब पता है, विधानसभा चुनाव में उसका जवाब भी जरूर देंगी। उन्होंने कहा है कि हर साल पाँच लाख नौकरी देने की बात थी, पाँच साल में एक लाख युवाओं को भी नौकरी नहीं दी गई। अब चुनाव के समय बहाली की बात की जा रही है। नेवी का सोनार सिस्टम भी नहीं खोज पा रहा विमान। अल्केमिस्ट एविएशन के विमान का पता लगाने के लिए नेवी की टीम लगातार तीसरे दिन भी सर्च अभियान चलाया, लेकिन सफलता नहीं मिली। नेवी की टीम सोनार सिस्टम से विमान को तलाशने की कोशिश की, लेकिन पानी के अंदर डूबे हुए मकान, चट्टान और पेड़ों की टहनियां ही मिल रही है। नेवी की टीम सुबह सात बजे सर्च अभियान शुरू किया और लापता विमान को तलाशने के लिए कोयलागढ़, प्रतापपुर, कल्याणपुर सहित आसपास के क्षेत्रों में सोनार सिस्टम की मदद से विमान की खोजबीन कर रही है, लेकिन लापता विमान का अब तक कोई पता नहीं चल पाया है। रांची पहुँचे केंद्रीय मंत्री चिराग पासवान। केंद्रीय मंत्री सह हाजीपुर लोकसभा क्षेत्र के सांसद चिराग पासवान रविवार को रांची पहुँचे, जहाँ पार्टी नेताओं और कार्यकर्ताओं ने उनका जोरदार स्वागत किया। इसके बाद उन्होंने राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक में हिस्सा लिया, जहाँ सर्वसम्मति से उन्हें लोजपा का फिर से राष्ट्रीय अध्यक्ष चुना गया। अध्यक्ष चुने जाने के बाद उन्होंने सभी नेताओं और कार्यकर्ताओं के प्रति आभार प्रकट किया। केंद्रीय मंत्री चिराग पासवान आज राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक में हिस्सा लेने के लिए रांची पहुँचे थे। जैसे वे बिरसा मुंडा एयरपोर्ट से बाहर निकले, पार्टी कार्यकर्ताओं ने उन्हें फूलों का गुलदस्ता देकर स्वागत किया। इस दौरान वे सभी का हाथ जोड़कर अभिवादन किया। इसके बाद वे सीधा बिरसा चौक गए, जहां से बिरसा मुंडा की प्रतिमा पर माल्यार्पण किया, उन्हें श्रद्धांजलि की। धन्यवाद।